अप्रैल मंथ अब अपने एंड की तरफ है और अप्रैल मंथ मंथ का ये हाल रहा है कि पहला ऐसा महीना जो हमको रेड में क्लोजिंग दे रहा है। जी हाँ, पहला महीना मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि पिछले छः महीने से है ना, अक्टूबर I think सितंबर से ही गाड़ी ट्रैक पे आई है, ठीक है। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, सात महीने से आप देखो ग्रीन कैंडल्स देखने को मिली हैं। अक्टूबर से अच्छी खासी मार्केट चली, जनवरी में हमको न्यूट्रल में देखने को मिला मार्केट क्योंकि ईटीएफ अप्रूवल मिले, लेकिन फरवरी में सारी कसर निकाल दी बिटकॉइन ने और इसी अप्रैल मंथ में बिटकॉइन की हाल्विंग भी हो गई है। तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, पिछले छः महीने अच्छी मार्केट चली है तो थोड़ा अगर रेड में भी देखने को मिल गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वेट कीजिए अप्रैल मंथ की क्लोजिंग का। बासठ हज़ार नौ सौ पे लेवल है इस टाइम पे, सिक्सटी थ्री थाउजेंड डॉलर के करीब, और हो सकता है थोड़ा साठ इकसठ पे भी क्लोजिंग बिटकॉइन दे दे। कल आखिरी दिन है और मंथली कैंडल और एफ ओ एम सी का डिसीजन एक मई की रात को। तो सबसे पहला अपडेट है 11 मिलियन सोलाना को लेके, मतलब बहुत अच्छा खासा और बड़ा मूवमेंट यहाँ। तो बहुत बड़ा नंबर है, एक करोड़ दस लाख सोलाना है, 1.4 बिलियन डॉलर की। अभी दो चार दिन से हम देख रहे हैं बिलियंस ऑफ डॉलर की सोलाना मूव हो रही है। प्राइस में छः सात परसेंट की गिरावट भी है और 1.5 बिलियन डॉलर की टोटल और ट्रांसफ़र होती है कहाँ से, अननोन वॉलेट से अननोन वॉलेट में। तो आज के अगर हम टॉप गेनर की बात करें, टॉप गेनर है आज का एच एन टी कॉइन। जी हाँ, हीलियम। और तो एच एन टी आज 30 परसेंट पंप कर रहा है और सबसे ज़्यादा प्राइस पंप हो रहा है आज बायबिट का सबसे ऊपर का टॉप गेनर। 5.92 डॉलर के लेवल हैं और 6 डॉलर तक के हाई लगाए हैं। और कहाँ से आया, धीरे धीरे 3.4 डॉलर से लेवल ऑलमोस्ट डबल की तरफ आ गए हैं। अभी दो तीन महीने पहले की बात है, मार्केट में एक कॉइन आया था जिसका नाम था नियॉन। अभी भी है वो मार्केट में, और जब आया था तो सिर्फ दो तीन महीने के अंदर इस कॉइन ने दो से तीन हज़ार परसेंट की रैली दिखा दी थी। और यही नियॉन अब आ रहा है कॉइन बेस के ऊपर। Coinbase to list Neon, बहुत बड़ी अपडेट नियॉन कॉइन को लेके, ठीक है। और लिस्टिंग का अनाउंसमेंट आता हुआ कॉइन बेस एक्सचेंज की तरफ से। नेक्स्ट अपडेट है, analyst says cryptocurrency is on track to reach 1 billion users in 2025। आज की डेट में 580 मिलियन पीपल ऐसे हैं वर्ल्ड वाइड जो क्रिप्टो को होल्ड करते हैं। ये नंबर एनालिस्ट की माने तो एक बिलियन तक पहुंच जाएगा 2025 में ही, मतलब हमको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, एक बिलियन यूज़र हो जाएंगे क्रिप्टो के वर्ल्ड वाइड 2025 के। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है गूगल की तरफ से। Google remove Trust Wallet from the Play Store.
गूगल ने ट्रस्ट वॉलेट को रिमूव कर दिया है प्ले स्टोर से। अब ये किसी कंट्री के लिए हुआ है या वर्ल्ड वाइड हुआ है, ये बहुत बड़ा अपडेट है, एक तरह से सिलसिला ही चल पड़ा है, ठीक है। और बहुत सारी एक्सचेंजेस बैन हुई इंडिया में, वापस भी आई हैं, Binance की वापसी हो रही है, कुकॉइन वापस आ चुका है, है ना। और अब जो है यहाँ पे बहुत सारी कंट्रीज़ में भी Binance को आ, मतलब फेस करना पड़ा है ऐसा सिचुएशन। तो अब यहाँ पे ये बहुत बड़ा अपडेट है क्योंकि ट्रस्ट वॉलेट के यूज़र भी बहुत ज़्यादा हैं, बहुत बड़े लेवल पे हैं, और ट्रस्ट वॉलेट को भी कहीं ना कहीं रिमूव कर दिया है गूगल प्ले स्टोर ने। नेक्स्ट अपडेट है shiba Inu की डेक्स को लेके, यानी shiba swap को लेके। Exciting news, decentralized exchange Shiba swap move to Shibarium, bringing new innovation. Movement हुआ है shiba swap का किसके ऊपर? शिबेरियम के ऊपर। तो सोलाना की चर्चा मार्केट में सबसे ज़्यादा है। सोलाना आ, कहीं ना कहीं माहौल गर्म है सोलाना की वजह से मार्केट में। और टोटल वैल्यू लॉक, अगर मैं टॉप टेन प्रोजेक्ट्स की बात करूं सोलाना के, है ना, टोटल वैल्यू लॉक के मामले में तो 6.4 बिलियन डॉलर की है टोटल वैल्यू लॉक, जिसके अंदर आप देखोगे यहाँ पे एम एन डी है और जे टी ओ है, के एम एन ओ है, मतलब कमीनो। और इसकी आज एक नई लिस्टिंग भी हुई है बाय बिट के ऊपर, ठीक है, अभी डिस्कस करेंगे। रे है, मा, मार्जिन फाई है, बी एल जेड ई है, जुपिटर, सेंक्टम, ड्रिफ्ट और मेट। ये हैं top ten total value lock वाले सोलाना के ऊपर प्रोजेक्ट। नेक्स्ट अपडेट है बाईस million, twenty two million dollar in X R P bought on Binance by whales. तो वेल्स के कारनामे एक्स आर पी रिप्पल को लेके दिख रहे हैं। और हमने बात की थी कि पिछले कुछ दिनों में अच्छी खासी बाइंग भी हुई है और यहाँ पे एक्स आर पी वेल्स का ये खरीदना बता रहा है कि जल्दी एक्स आर पी में एक अच्छा खासा बड़ा जंप देखेंगे, ठीक है। तो 22 मिलियन डॉलर के एक्स आर पी यहाँ पे फिर से बाइंग हुई है वेल्स की तरफ से। और लास्ट एंड फाइनल में बात करेंगे क्रिप्टो लिक्विडेशंस के बारे में। आखिरी दिन आ रहा है अप्रैल मंथ का और लिक्विडेशन ज़्यादा तो नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी अच्छे खासे हो रहे हैं और वो लॉन्ग्स के ही हो रहे हैं। तो 110 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन है पिछले 24 घंटे में लॉन्ग्स वालों के। टोटल 140 मिलियन डॉलर के हैं और 29 मिलियन डॉलर शॉर्ट्स वालों के हैं। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।